मैं बहुत ही एजुकेशन सिस्टम को मतलब मैं रेगुलर नहीं था।
सही। मतलब बंक करते थे क्लासें वगैरह।
अपने अब बंक भी कभी कभार आते ही नहीं था। बचपन से दो हज़ार टू थाउजेंड फिफ्टीन से एक फाइनेंशियल मार्केट्स का क्रेज़ था। बिल्कुल मुझे वालिद साहब ने बहुत इंसिस्ट किया कि यार उनको तो आपको पता है देसी पेरेंट्स को कहाँ समझ आती है इतनी टेक्निकल स्टफ़ की। तो काफ़ी इंसिस्ट किया कि इतना मैंने अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए सब कुछ किया, आपको काम करने की क्या ज़रूरत है। मेरे वालिद साहब को ये नहीं पता कि ये क्या कर रहा है, मेरे कज़न्स को नहीं पता कि ये क्या चीज़ है। ठीक है, वो बस ठीक है इतना समझ आता है कि स्टॉक मार्केट है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं पता उनको।
सही।
Crypto का फिर मुझे पता चला कि अच्छा आप इस तरह डिजिटल एसेट ओन कर सकते हैं, फास्ट ट्रांजैक्शन होती हैं। मुझे एक रिवोल्यूशनरी चीज़ लगी। तो सबसे पहले बंदे को अंडरस्टैंड करना है आप कौन सी कैटेगरी में फ़िट होते हो, लिहाजा आपकी एज क्या है, आ, मतलब ज़िंदगी की प्रायोरिटीज़ क्या हैं, उसके अकॉर्डिंग।
हम्म।
Let's say for example एक फैमिली का है तो चौबीस घंटे तो स्क्रीन के सामने नहीं बैठ सकता, या बारह दस घंटे पंद्रह घंटे की है टन्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज।
हम्म।
बहुत रोज़मर्रा के ये हालात हैं, स्टोरीज आती रहती हैं, लोग लॉसेस का भी बताते हैं, क्वेश्चंस भी पूछते हैं कि किस तरह हम इन्वेस्ट करें। तो सबसे पहले बंदे को अंडरस्टैंड करना है आप कौन सी कैटेगरी में फ़िट होते हो, लिहाजा आपकी एज क्या है, आ, मतलब ज़िंदगी की प्रायोरिटीज़ क्या हैं, उसके अकॉर्डिंग।
हम्म।
Let's say for example एक फैमिली का है तो चौबीस घंटे तो स्क्रीन के सामने नहीं बैठ सकता, या बारह दस घंटे पंद्रह घंटे की है tons of responsibilities.
हम्म। Assalamu alaikum everyone, welcome to another episode. Uh, today we have a very important and special guest. Uh, एक ऐसा टॉपिक आज हम लोग डिस्कस करेंगे जो पिछले प्रॉबेबली आई थिंक चार पाँच सालों से बहुत ज़्यादा मार्केट के अंदर डिस्कस किया जा रहा है, विच इज़ Crypto. क्या है, कैसे शुरू हुआ, uh, pakistan में बहुत ज़्यादा Facebook ग्रुप्स बन चुके हैं, लेकिन अभी तक उस तरह basic understanding I feel like at least मुझे इतना ज़्यादा नहीं पता। तो मैंने आज हारिस भाई को इनवाइट किया है कि वो थोड़ा सा आके हमें बड़ा सादी ज़बान में एक्सप्लेन करें कि Crypto है क्या, ये चलती कैसे है और आ, क्या कुछ इस दुनिया में हो रहा है। Thank you so much for coming Haris भाई।
Welcome ji.
सबसे पहले तो आ, हम लोग मेन उसमें जा, जा, जाते हैं। हारिस भाई, हम लोग थोड़ा सा डीप डाउन तो उसमें जाएंगे, लेकिन पहले मुझे थोड़ा सा अपनी एक अपब्रिंगिंग आप बताएं, आप कहाँ से हैं, बचपन में क्या पढ़ाई की, बिकॉज़ जो चीज़ें भी आप कर रहे हैं वो तो मेरा नहीं ख्याल स्कूल यूनिवर्सिटीज़ में अभी भी शायद उस तरह पढ़ाई जाती हैं। सो थोड़ा सा एक अपना बैकग्राउंड अगर बता सकें।
जी, तो मैं बेसिकली पेशावर से हूँ।
और एजुकेशन मैंने बैचलर्स की है बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन में, लेकिन मैं इस करंट एजुकेशन सिस्टम का इतना बड़ा मतलब फ़ैन नहीं हूँ। कभी बचपन में बहुत ज़्यादा मतलब शौक़ था टीनेज लाइफस्टाइल में, अल्हम्दुलिल्लाह one of the prestigious institute से मैंने अपनी डिग्रीज कंप्लीट की, लेकिन यूनिवर्सिटी लाइफ में आने के बाद बस वो आहिस्ता आहिस्ता मैंने अपना कैरियर प्रोफेशन अपना चेंज कर दिया बिल्कुल। तो एजुकेशन सिस्टम का तो इतना बड़ा फ़ैन मैं नहीं हूँ, ये एक बेसिकली एक डिग्री पर्पस के लिए किया है कि बस एक डिग्री ले लें, नाम की डिग्री हो।
सो सो जब आपको पता चला सबसे पहली दफ़ा तो what was your sort of first step to go into this world? Because उस टाइम तो pakistan में जनरली मेरे ख्याल से अभी तक टू बी ऑनेस्ट वो उतना mainstream I feel like नहीं है जितना वेस्ट में भी नहीं है। मतलब ये नहीं है कि सिर्फ pakistan में नहीं है, तो ज़ाहिर है। और दूसरा जनरली मतलब you know Karachi अब जैसे है तो वो एक फाइनेंशियल वैसे मार्केट है, तो वहाँ लोग बहुत ज़्यादा I think जितना मेरा एटलीस्ट एक्सपीरियंस है वो ज़्यादा गुफ्तगू इस वक्त ना इस्लामाबाद में ना लाहौर में या पेशावर में। तो जब आपने इसके ऊपर काम शुरू किया या डिस्कवर किया सबसे पहले, तो वो लाइक सर्कल कुछ आपको मिला कि you know किन लोगों से बात करें, कैसे उसको रिसर्च करें?
जी, इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ काफ़ी एक दफ़ा आहिस्ता आहिस्ता 2015 के अंदर मुझे पता चला कि बिटकॉइन क्या है। 17 के अंदर जब मैसिव रैली आई, आहिस्ता आहिस्ता बिहाइंड द सीन्स मैं ये सारे फाइनेंशियल मार्केट्स बेसिकली इंटरकनेक्टेड है। इनकी जो अगर आप कह लें ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से, इसमें एक टूल यूज़ होता है टेक्निकल एनालिसिस, सब मार्केट्स में एक किस्म का है एक। तो स्टॉक्स बेसिकली मैक्रो इकनॉमिक्स पे, फंडामेंटल्स पे, टेक्निकल एनालिसिस पे बहुत रिलाई करते हैं, एज वेल फॉरेक्स भी उसके साथ। तो बैक एंड पे तो ऑलरेडी मेरे बेसिक्स क्लियर थे। Crypto 2017 के अंदर जब एक हाइप इसकी बनी तो इस चीज़ को फिर मैंने चेस किया आहिस्ता आहिस्ता। ऑलरेडी मेरा फ्रेंड सर्कल था जिसमें हम ये एनालिसिस वगैरह डिस्कस करते थे, तो उधर से काफ़ी दोस्त और गोरे दोस्त भी काफ़ी बने, आहिस्ता आहिस्ता बहुत पाकिस्तानी भी मिले, तो अल्हम्दुलिल्लाह it's been a tremendous journey.
लेकिन ये जब आपने घर या अपने जो बचपन के सॉर्ट ऑफ दोस्तों का सर्कल था उसमें जब ये जिक्र करना शुरू किया तो what was there इस तरह रिएक्शन
जी, अभी तक उस टाइम तो मैं आपको अभी की बात बता देता हूँ, उनको अभी तक समझ नहीं पड़ती है क्या मेजॉरिटी ये क्या कर रहा है।
कि बच्चा कर क्या रहा है।
मेरे वालिद साहब को ये नहीं पता कि ये क्या कर रहा है, मेरे कज़न्स को नहीं पता कि ये क्या चीज़ है, ठीक है। वो बस ठीक है, इतना समझ आता है कि स्टॉक मार्केट है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं पता उनको।
सही।
मतलब इस चीज़ पे एजुकेशन की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है pakistan में।
लेकिन जब आपने उनको बताया लाइक ट्रेडिशनल तो ज़ाहिर है आप पहले तो आप डॉक्टर इंजीनियर से ही नहीं बाहर निकल सकते और वहाँ की बजाय बिल्कुल ही एक और उसमें तो what was their sort of you know reaction या फीडबैक ओवरऑल?
और जी जी। जी, बहुत अजीब। फैमिली से काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस थी कि यार आप क्या कर रहे हो, कैरियर क्यों होता है इतना सेफ साइड डॉक्टर, आप एमबीबीएस को ऑप्ट करो। मेरे वालिद साहब की बहुत ख्वाहिश थी कि मेरे दोनों बेटे डॉक्टर बने।
सही है।
तो एक आपको पता है ट्रेडिशनल माइंडसेट, तो जब मैंने ये आइडिया उनके सामने ये रखा कि यार इस तरह फाइनेंशियल मार्केट से ये Crypto है, तो वो वालिद साहब तो कह रहे थे क्या हवा में तीर मारने वाली बात कर रहे हो। <laughs>
सो मुझे मुझे थोड़ा सा बताएं अब एज एज अ लेमैन, मतलब मुझे मुझे भी नहीं पता, so I personally want to understand कि ये फाइनेंशियल मार्केट्स क्या हैं और फिर ज़रा Crypto और ये सारी चीज़ें इन अ वेरी बिल्कुल simple way, how would you explain?
ठीक है। जी, बेसिकली फाइनेंशियल मार्केट्स में आपकी स्टॉक मार्केट आ जाता है, फॉरेक्स आ जाता है, Crypto भी इसके अंदर इन्वॉल्व है, लोग ऑप्शंस वगैरह भी ट्रेड करते हैं, सारी चीज़ें इसके अंदर कवर हो जाती है। लेकिन मेजर जो एक इसके अंदर एक फिनोमिनल फैक्टर है फाइनेंशियल मार्केट्स के अंदर, एक ही टूल है सब मार्केट्स में यूज़ होता है, उसको कहते हैं हम टेक्निकल एनालिसिस। मतलब फॉर एग्जांपल एक कंपनी है, मैं आपको बता दूं, लेट्स से एप्पल, ठीक है, उसका तो फंडामेंटल एनालिसिस न्यूज़ बेस बंदा देख लेगा कि यार ठीक है न्यूज़ पॉजिटिव है नेगेटिव है, क्या इंटरेस्ट रेट्स बढ़ रहे हैं कम हो रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग एक रैशनल जजमेंट बंदा कर लेता है। लेकिन एक टूल है उसको हम कहते हैं टेक्निकल एनालिसिस, जो आपने अक्सर देखा होगा चार्ट्स पे, ये चार्ट्स जो लोग स्टॉक मार्केट्स में और कंप्यूटर्स पे चार्ट्स देखते हैं, ये टेक्निकल एनालिसिस बेसिकली एक टूल है जो आपको हेल्प करता है किसी भी फाइनेंशियल मार्केट के एक पेयर को एनालाइज करने में।
Hmm
तो किसी भी पेयर को लेट से आप ले लें, बिटकॉइन को, फॉरेक्स के पेयर्स को ले लें, यूरो यूएसडी को, एप्पल के स्टॉक को ले लें, टेस्ला को देख ले लें। अगर आपने अपनी प्रोबेबिलिटी लगानी है, एक जजमेंट, एक बायस पास करना है, किसी को बताना है, अगर आपसे फॉर एग्जांपल आप मुझसे पूछें कि यार हारिस साहब का क्या पर्सपेक्टिव है बिटकॉइन के ऊपर, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा मुझे चार्ट दिखाओ इस चीज़ का।
hmm
तो सर्टन स्ट्रेटजीज
so वो चार्ट का मतलब है कि बेसिकली ट्रेंड जो है वो आप स्टडी करते हैं।
जी, मैं ओवरऑल इसका जायज़ा लेता हूँ, स्टडी करता हूँ कि हायर टाइम फ्रेम्स एक ट्रेंड क्या चल रहा है मार्केट में और अभी इस मोमेंट में क्या एक्ट करना चाहिए।
सो सो थोड़ा सा अगर आप Crypto का बताएं कि ये आई चीज़ कहाँ से है, मतलब pakistan में जैसे आपने कहा कि 2016-17 के आसपास जो है वो एक you know Uh, ये नाम हमने शुरू सुनना शुरू किया कि जी बिटकॉइन है और इथीरियम है और लोगों ने घरों के अंदर जो है वो पूरी की पूरी you know चीज़ें और वो लगाना शुरू कर दी और पूरा और फिर हमने देखा कि इंटरनेशनली जो है वो एक बहुत ज़्यादा इसका शुरू हुआ। सो पूरा ये चीज़ जनरली जो है वो कब इस ये इंडस्ट्री पूरी की पूरी शुरू हुई है?
ये एक सतोशी नाकामोटो नामी शख्स था, उसकी आइडेंटिटी अभी भी एनोनिमस है, किसी को नहीं पता वो कौन है, ये किधर है। इसने बेसिकली बिटकॉइन का वाइट पेपर इंट्रोड्यूस किया था। Basically he wanted to combat the financial system. एक करंट बैंकिंग जो सिस्टम है इसको मतलब इससे एक सेपरेट इसने एक फाइनेंशियल सिस्टम बना दिया जो डिसेंट्रलाइज्ड है।
सही। हम्म।
uh, बिल्कुल इसमें एक सेंट्रल पार्टी इन्वॉल्व नहीं होती जिसको हम थर्ड पार्टी कहते हैं।
सही।
फॉर एग्जांपल अभी अगर मैं बैंक के थ्रू ट्रांजैक्शन कर रहा हूँ तो एक किसी को पैसे भेजने ऑब्वियसली आर्बिटर बैंक के बीच में थर्ड पार्टी बैंक के, और अगर मैं Crypto के थ्रू पेमेंट सेंड करता हूँ किसी के थ्रू तो अनोनिमस डिसेंट्रलाइज्ड है और आपका पूरा जो एक ब्लॉकचेन के ऊपर रिकॉर्ड है सारा आ जाता
सही। लेकिन जो सतोशी है उसका तो अभी तक मेरे ख्याल से किसी को नहीं पता चल सका कि कोई कहता है वो जापान से है, कोई कहता है कि एक ऑर्डिनरी नाम है, कोई कहता है कि ये प्रॉबेबली फाइनेंशियल मार्केट्स का ही कोई बंदा है जिसने ये सारा
है। जी, किसी को नहीं पता चलता। बिल्कुल, हर बंदा अपना एक ओपिनियन देता है, थ्योरी एक कॉन्स्पिरेसी बनाता है, ये ये इसने की है, ये इस कंट्री ने इसको फॉर्म किया है, किसी को किया है, लेकिन एनोनिमस है।
थ्योरी इसके ऊपर है। सो अभी आपने जैसे लर्निंग की बात की तो हम लोग Facebook पे मुझे तो रोज़ाना एड्स आ रहे होते हैं कि जी मेरा कोर्स ज्वाइन कर लें और ये मेरा वकार ज़का का ग्रुप जो है वो सबसे probably you know one of the most famous groups और उसमें एक बहुत ज़्यादा मैं जब मिला एक दफ़ा वकार भाई को तो मैंने ये पूछा कि वो लोग कहते हैं कि जी वो एक बंदा हज़ार रुपया देता है तो पचास हज़ार लोग हैं तो आप दो तीन करोड़ रुपया यहाँ से। तो वो एक इतनी ज़्यादा फिर you know ज़ाहिर है उसके अंदर कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी हैं और you know what ever but ज़ाहिर है वकार ने बहुत ज़्यादा एक एक आप I think कुछ लोगों में थे जिन्होंने प्रॉब्ली दो हज़ार सत्रह अठारह उन्नीस से ही जो है वो इसके ऊपर बात करना शुरू की, वकार ने शुरू की। अब हम लोग देखते हैं कि बहुत से ग्रुप्स हैं Pakistan के अंदर और बहुत से लोग हैं कि जी वो लीगल है नहीं लीगल है। अभी आजकल आप मेरे ख्याल से देखें तो बाइनेंस के बाइनेंस उर्दू शायद शुरू हो गया तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा learning. So how do you feel like कि जो पूरा का पूरा सोशल मीडिया है एक आम बंदे के लिए वहाँ बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ें हैं। अब ज़ाहिर है एक आम बंदा वो सीखना चाहता है, उसको तो अब इतना नहीं पता कि कहाँ वो जाए कहाँ ना जाए, किस बंदे को फॉलो करे। So what are the steps like एक बेबी स्टेप्स आपके ख्याल से क्या होने चाहिए कि should he or she start with like एक YouTube पहले you know एक जो फ्री चीज़ें पड़ी हुई हैं, यूडेमी है या और इस तरह की, और वहाँ से फिर एक स्पेशलाइज कोर्सेज की तरफ जाना शुरू हो।
जी, तो देखिए, आपने बहुत अच्छी बात की कि मैं रोज़ाना एड्स वगैरह देखता हूँ। ये बहुत इवन मैं भी अगर अपने Facebook फीड खोलूँ भरा होगा इस चीज़ से, क्योंकि वो आपकी एक्टिविटी को ट्रैक कर होते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको एड्स दिखाता है जिस चीज़ को आप पसंद करते हैं।
हम्म
Financial markets highly manipulative markets हैं, as like any other industry. एक बंदे के लिए एक एक सेफ हेवन ये होता है, ठीक है। आपको पता है जहाँ एक फेमस कहावत भी है, जहाँ किसी को पता चले इधर सोने वो शवल बेचता है, आपको इस चीज़ का पता होगा।
सही।
तो बेसिकली हर बंदे के दिमाग में एक फैंटेसी है, एक से दो, दो से तीन, चार से पाँच, मैं आज बाई करूँगा स्क्रीन के सामने, और एक पूरा इमेज बना होता है, लैपटॉप्स लगे होंगे और स्क्रीन लगी होंगी, एक बेसिकली उनके अंदर जज्बात को ट्रिगर किया जाता है।
हम्म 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 हम्म
ये गलत अप्रोच है, ऐसा नहीं करना चाहिए। सबसे पहले अगर आप मुझसे पूछे, मैं एक कभी भी ऐसे बिज़नेस के अंदर इन्वेस्ट नहीं करूँगा जो मुझे उसके बेसिक्स नहीं पता कि बिज़नेस ऑपरेट किस तरह होता है और इसके प्रोज एंड कॉन्स क्या है, मैं अपना रिस्क कैसे मैनेज कर सकूँ। तो मैं कभी भी ये चीज़ नहीं एक्सपेक्ट करूँगा एक कि मैं इसके अंदर डाइव इन करूँ इस बिज़नेस के अंदर। सबसे पहले मैं जानूँगा यार ये बिज़नेस मॉडल है क्या, मैं ये टेक्निकल एनालिसिस क्या चीज़ है, रिस्क मैनेजमेंट क्या होता है, ट्रेडिंग साइकोलॉजी क्या चीज़ होती है, ह्यूमन जो हम इसको इमोशंस कहते हैं।
हम्म
मैंने आपको बताया ना, पैसा एक ऐसी चीज़ है जहाँ इमोशंस इन्वॉल्व होते हैं, फियर, ग्रीड, सब कुछ इसके साथ। तो हम इसके बेस के ऊपर डिसीजंस लेते हैं। तो फाइनेंशियल मार्केट्स एक हाईली मैनिपुलेटिव इंडस्ट्री है। जिस तरह मैंने आपको बताया, हर बंदा शॉल बेचने की कोशिश इधर करता है। तो मैं कभी भी हरगिज़ किसी न्यूबी को नहीं सजेस्ट करूँगा कि डायरेक्टली आप अपनी यूथ को स्पेशली कहूँगा। ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तो थर्टी सिक्स थाउजेंड की कम्युनिटी भी है अपनी, बहुत स्टूडेंट्स हैं। स्टार्ट में काफ़ी जो मैंने बनाया यही इशू था स्टूडेंट्स का कि ये लोग पैसा लाते थे और पैसा इनका लॉस हो जाता था due to their own decisions, mistakes.
हम्म सही है।
फिर ब्लेम गेम शुरू हो जाता है, इससे सीखा है उससे सीखा है, कोई अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटेबिलिटी की बात नहीं करता कि यार ये मेरी गलती है, मैं क्यों आऊँ इसी ऐसी चीज़ के अंदर। तो
सो आपके पास इस तरह की तो स्टोरीज़ काफ़ी होंगी कि लोग आए होंगे कि जी I don't know मेरे पैसे वो हो गए या मैं इन्वेस्ट बहुत ज़्यादा करना चाहता हूँ, या उस तरह की कोई इंटरेस्टिंग कोई स्टोरी अगर आप शेयर कर सकें।
जी, बहुत रोज़मर्रा के ये हालात हैं, स्टोरीज आती रहती हैं, लोग लॉसेस का भी बताते हैं, क्वेश्चंस भी पूछते हैं कि किस तरह हम इन्वेस्ट करें क्या।
तो एक मेरे पास एक खातून आई थी आ, पिछले साल की बात है। तो उनने मुझसे एक अर्ज़ किया कि मैंने अपनी ज्वेलरी बेची है, ज्वेलरी मैं चाहती थी मेरी किचन इनकम थोड़ी सी आना स्टार्ट हो जाए और मैंने एक पोजीशन ली हुई है, एक ट्रेड ली हुई है, तो ये लॉस में भी जा रही है, तो इसका कुछ बेसिक पता था, लेकिन मतलब फॉर एग्जांपल ए बी सी उसको आती थी, अंदर के टेक्निकल्स और सिस्टम से बिल्कुल बेवाकिफ़ थी।
मतलब उसको बेसिक पता था। सही। सही सही। ठीक है।
तो मैंने उनको कहा मेरी बहन आप तो आ, ये तो डिज़ास्टर है, तो गलत आपने किया है, आपको लर्निंग की ज़रूरत थी, आपने गलत डिसीजंस लिए हैं और ये आपको कॉस्टली पड़ेंगे।
सही।
और वो अनफॉर्चुनेटली लिक्विडेट हो गई।
हम्म। सही।
मेरा अल्लाह शाहिद है बड़ा दिल खफा हुआ इस चीज़ पे कि यार ये हो रहा क्या है लोगों के साथ, रोज़ बरोज़ ग्रुप्स फॉर्म हो रहे हैं और मतलब गलत गाइडेंस है एक यूथ के अंदर, और स्पेशली ये टीनेजर्स एटीन टू नाइनटीन ट्वेंटी, ये ऐसी एज होती है कि इनको आप एड्स वगैरह और ये चीज़ें दिखाते हो तो ये लोग कहते हैं लैपटॉप लाइफस्टाइल है, बैठ कर बस पैसे होंगे ये होगा।
हम्म। हम्म। हाँ। सही। आई थिंक अभी तो एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ मैंने नोटिस करना शुरू की है स्पेशली ऑन Tiktok कि जो यंग बच्चे हैं ना उन्होंने इन्वेस्टर्स लिखना शुरू कर दिया अपनी बायोज में। अब वो आप देखते हैं कि ये इन्वेस्टर्स पे एक दो से मैंने बात भी की एंड दे वर लाइक कि हाँ वो हम लोग Crypto के अंदर you know I am investing या एन एफ टीज़ मेरे पास ये हैं और इस तरह की चीज़ें हैं।
जी
तो एक ज़रा एक बिल्कुल नया ट्रेंड मेरे ख्याल से वो शुरू हो रहा है।
बिल्कुल जी, हर बंदा दो लफ्ज़ सीख रहा है, अपनी Facebook की बायो डाल रहा है। Bitcoin enthusiast, trading expert, web three point two expert, N F Ts lover, अजीब उल्टी सीधे Tiktok पे Instagram पे रोज़मर्रा आप देखेंगे। लेकिन ये एक आपको पता है सोशल मीडिया एक मेजॉरिटी लोगों का एक फेक दिखावा होता है, कुछ भी इन रियलिटी से बहुत दूर है ये चीज़।
सही। सो अगर लेट्स से अगर हम लाइक इस कॉन्वर्सेशन को क्लोज़ करें, सो अगर एक बंदा आपका ग्रुप ज्वाइन करता है तो वहाँ ये तीनों चारों चीज़ें जो हैं यू विल बेसिकली लर्न. और उससे भी ज़्यादा आप कह रहे हैं कि स्टार्ट विद एक जो फ्री इन्फॉर्मेशन पड़ी हुई है यूडेमी, आगे पीछे आपके कोर्सेज हैं, बहुत से और लोगों के हैं, कि एक दफ़ा पहले अपने आप को एजुकेट करना ज़रूरी है, then like you go into basically this this world.
Basically education must है, आप बिज़ी हैं जो भी हैं, basics you have to clear them at any cost.
सही।
ये आपके लिए बेटर है, आप अच्छे डिसीजंस करोगे, अच्छे थॉट्स होगे, you will make good wise decisions. और मार्केट विजिट्स पे बिल्कुल कोई से स्टूडेंट मेरे ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह इतना प्रोग्रेस हमने कर दी है कि मेरे स्टूडेंट्स अब ग्रुप्स बना रहे हैं, मतलब एक स्किल उनको मिल गया ना।
हम्म।
अब एक बंदा बंदे के पास कैपिटल नहीं है और मसला आ जाता है, बंदे के पास कैपिटल नहीं है, उसने टेक्निकल एनालिसिस का स्किल सीख लिया, अब वो क्या करते हैं, वो अपनी सर्विसेज बेचते हैं।
हम्म। सही। एज अ कंसल्टेंट वो अब सही।
सर्विसेज बेचते हैं एज अ कंसल्टेंट मतलब बेचते हैं, बहुत हो रहा है pakistan में। और मार्केट विजिट्स ने मैं कंसिडर करता हूँ एक रिवोल्यूशन pakistan में कॉज किया।
सही।
बहुत लोगों की ब्रेड एंड बटर इससे लग चुका है, मतलब एक स्किल वो लोग आके बेच रहे हैं स्किल को, टेक्निक लोगों को एनालिसिस प्रोवाइड कर रहे हैं और they charge certain amount of money.
हम्म। हम्म। सही।
तो एक बंदा अगर कैपिटल रेस करने में भी आए, बिल्कुल आप कर सकते हैं, आपके पास अच्छी नॉलेज है, प्रैक्टिस है, कैपिटल नहीं है। One trillion dollar market cap है, बहुत बड़ा मार्केट है, बहुत बड़ा।
हम्म। हम्म।
आप इसमें अपनी सर्विसेज बेचते हैं, you will make money अगर आपके पास नहीं, और आपके पास कैपिटल है, नॉलेज आपको चाहिए।
हम्म। सही। सही।
pakistan में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सारे कोर्सेज फ्री मौजूद हैं, मेरे मॉडरेटर्स फ्री असिस्ट करते हैं लोगों को, फ्री रिप्लाई करते हैं कोर्सेज से।
सही।
जिनको उनको क्वेश्चन समझ नहीं आती मेरे ग्रुप में पूछते हैं, मेरे मॉड्स उनको गाइड करते हैं यार ये ऐसा नहीं ऐसा।
हम्म। सही।
और प्लेटफॉर्म के सीनियर मेंबर जो मेरे स्टूडेंट्स हैं उनको मैंने ट्रेन किया, बहुत हेल्पफुल है, वो भी काफ़ी गाइड कर रहे होते हैं।
सही।
तो गोरों के लिए पेड है कोर्सेज, pakistan के लिए मुफ्त है सारे।
सही।
तो किसी बस एक मोहब्बत है लोगों से, और जितना इज़्ज़त मुझे इस कंट्री से मिली है, जितना प्यार रिस्पेक्ट स्टूडेंट्स से मिला है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इट्स बीन अ ब्लेसिंग।
और इसकी क्या वजह है? सही। हम्म।
और जितना फेम मिला है तो ये अल्लाह ताला की जितना हम शुक्र अदा करें उतना कम है। और इंशाअल्लाह आगे जाकर और भी प्लान्स हैं रिवोल्यूशनरी। तो किसी स्टूडेंट ने सीखना है, एक पोस्ट डाल दें मार्केट विजिट्स में, I am new, मेरे मॉड्स आपको ए टू जी गाइड कर देंगे।
सही।
कोई क्वेश्चंस होते हैं पूछा करें आपके without any hesitation, no one would laugh. इतनी सख्त मेरे अपने प्लेटफॉर्म में देखें, एक सख्ती ये की हुई कि कोई किसी के ऊपर हाथ हा हा रिएक्ट नहीं कर सकता, किसी के बंदे के पोस्ट के ऊपर हंस नहीं सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर आप देखें, अगर आप एक वेल रेपुटेड कम्युनिटी में बैठे हो, आपके ऊपर कोई हंसता है तो आप इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स की वजह से नेक्स्ट टाइम गिल्ट की वजह से पोस्ट नहीं करोगे।
ट्रू। ट्रू।
तो मैंने मॉडरेटर्स को कहा एक हा हा रिएक्ट सीधा ब्लॉक बंदे को, और फिर री अपील करते फिर हम उसको दोबारा एंटर आने देते।
हम्म।
तो काफ़ी सख्त एनवायरनमेंट रखा है इन सब के लिए ताकि ये लोग सीख सकें।
सही। सही। सो आपकी लास्ट अगर मैं आपसे पूछूं कि एक बंदा है और वो इस पूरी कॉन्वर्सेशन से उसको लगता है कि यार there is a potential, I want to learn, बेशक स्लोली हो, ग्रेजुअली हो, कोई स्टूडेंट है, क्या तीन स्टेप्स आपके होंगे इन अ वेरी सिंपल, एक आम बंदा जिसको कुछ भी नहीं पता, आखिरी आप क्या इस हवाले से कहेंगे?
Three steps: technical analysis, basic T A, risk management, trading psychology, you are good to go, ख़त्म।
सही।
बस ये तीन चीज़ें मैंने आपको खुलासा बता दी है तमाम फाइनेंशियल मार्केट्स का।
ठीक है।
और मेरी एक वीडियोस, एक प्लेलिस्ट है YouTube पे, ब्रूटल ट्रूथ्स ऑफ ट्रेडिंग, मैं हर एक स्टूडेंट से ये कहता हूँ कि before making any decision into the markets, एक बार बस ज़िंदगी का इतना टाइम आपने बर्बाद की है Facebook वगैरह पे, दो घंटे इस पॉडकास्ट पे बर्बाद कर लें, मेरे पॉडकास्ट पे, मेरे रिकॉर्डिंग्स पे, कि यार ये ट्रेडिंग की इंडस्ट्री कैसी मैनिपुलेटिव है और मैं इस मैं किस तरह एक्सेल और थ्राइव कर सकता हूँ।
हम्म। सही। हम्म।
ये आपके ऊपर मस्ट है, एक दफ़ा सुन लें, इतना टाइम बर्बाद किए, दो तीन घंटे इधर ही लगा दें, ठीक है, और उसके बाद बस you are good to go.
सही। सही सही। Perfect. Last last question, आपका सबसे बड़ा जो लॉस है वो क्या था, लाइक व्हेन यू स्टार्टेड?
मेरा सबसे बड़ा लॉस आपको मैं बताता हूँ, इनिशियल स्टेजेस में मगरिब की नमाज सख्त सर्दियाँ थी। मैं रिसेंटली न्यू न्यू ट्रेडिंग में आया था, तो आ, मैंने एक पोजीशन ली हुई थी दस हज़ार डॉलर से। मैंने ट्रेड ले ली, मैं शावर लेने चला गया। अभी भी मुझे याद है, चंद सालों की पहले की बात है। मैं वॉशरूम से निकला, ऊपर एक नोटिफिकेशन था, your position has been liquidated.
सही।
दस हज़ार dollar within span of fifteen minutes गए।
सही।
तो अब मैं देख रहा हूँ कि ये क्या हुआ है, ये हुआ मेरे साथ क्या है, मतलब पंद्रह मिनट में दस हज़ार डॉलर गए। तो ये काफ़ी मेरे लिए एक डिप्रेशन टाइप का, मैं एक दो तीन दिन डिप्रेस रहा कि यार ये क्या है, ये हुआ क्या है, मुझे समझ कुछ नहीं आ रही थी।
हम्म।
उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मुझे रिस्क मैनेजमेंट की समझ आई है कि यार हाँ, रिस्क मैनेजमेंट कोई चीज़ होती है। टीए तो मेरा स्ट्रॉन्ग था ऑलरेडी, रिस्क मैनेजमेंट नहीं आता, ये सीख ली।
हम्म।
उसके बाद बस अल्लाह ताला ने कामयाबी अता फरमाई।
Perfect, perfect. Thank you so much for your time. Thank you so much for coming.
Welcome.
काफ़ी पर्सनली मुझे काफ़ी चीज़ें सीखने को मिली हैं एज अ ले मैन, जिसको बहुत ज़्यादा नहीं पता इस पूरी सॉर्ट ऑफ इंडस्ट्री का। और कोई भी क्वेश्चंस होगा तो ज़ाहिर है वो ऑडियंस आई थिंक कमेंट्स में, और देन यू कैन engage with.
बिल्कुल, सब ऑडियंस को मेरा प्लेटफॉर्म और मॉडरेटर्स, मेरे जितने भी मॉड्स हैं, आप सबको असिस्ट करने के लिए तैयार हैं।
Thank you so much for your time.
ठीक है, वेलकम।